कि गणपती का साचा बनाने के लिए हम सब पहले मिट्टी लेंगे हम इसे अब गुथ लेंगे अब गणपती जी की एक मूर्ती लेंगे और इसे इस मिट्टी पर प्रेस करेंगे अब इसे अच्छे से प्रेस कर लिया है अब गणपती जी की मूर्ती को निकालेंगे तो देखे हमारा साचा अब तयार है यहां पर जो क्रेक्स हैं वह हम ठीक कर लेंगे और फिर छोटी सी मिट्टी की लोई लेंगे और उसे प्रेस करके हम ठीक कर लेंगे अब साचे पर थोड़ी सुखी मिट्टी लगाएंगे और ब्रस की सहता से इसे फैला लेंगे और फिर इस लोई को इस पर प्रेस करेंगे साचे पर तो हमने अच्छे से मिट्टी को साचे पर रख दिया है प्रेस कर लिया है अब हम मिट्टी को निकालेंगे तो देखिए हमारे गणपती जी की मूर्ती बन कर तियार है तो थैंक्स फोर वाचिंग